सब्सक्राइब कीजिए ModernComputerInstitute के यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं WordArt के बारे में, जो कि आपको इंसर्ट टैब के अंदर टेक्स्ट ग्रुप में मिलता है। नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक और स्वागत आपका ModernComputerInstitute के यूट्यूब चैनल में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अभी हम लोग Microsoft Office Word 2016 open कर लेते हैं। एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट लिए। इंसर्ट में आपको मिलेगा WordArt. इस ऑप्शन के बारे में हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे। तो WordArt है क्या, आपको अलग अलग टाइप का WordArt style देता है लिखने के लिए। आपको इसमें से जो भी स्टाइल चाहिए आप स्टाइल चूज करके लिख सकते हैं और साथ ही साथ आप उसमें स्टाइल को मॉडिफाई भी कर सकते हैं, बदल सकते हैं। तो इसमें से अभी हम लोग को एक स्टाइल चूज करते हैं और टाइप करते हैं। इसमें हम लोग जैसे मॉडर्न टाइप किए, बाहर क्लिक किए, फिर दूसरा WordArt लेते हैं। इंसर्ट में आएंगे, WordArt, दूसरा टाइप चूज करते हैं। इसमें हम लोग टाइप करते हैं कंप्यूटर, नीचे कर देते हैं इसको ड्रैग करके, फिर तीसरा लेते हैं। ध्यान रहे बाहर क्लिक कर देना आपको ताकि ये डी सेलेक्ट हो जाए। अगर ऐसा नहीं करते तो आपका रिप्लेस हो जाएगा वो। WordArt में आए, फिर यहाँ पर टाइप करते हैं इंस्टीट्यूट, इसको भी नीचे कर लिए हम लोग। ये तीन टाइप का हम लोग WordArt लिए। अब इसमें है क्या, किसी को भी अगर आप क्लिक करते तो आपको फॉर्मेट टैब मिलता है। अगर आप बाहर क्लिक करते तो फॉर्मेट टैब आपको नहीं मिलेगा। और फॉर्मेट टैब में आगे का जो ये इंसर्ट शेप्स है, शेप्स का स्टाइल है, ये सब मैंने पिछले वीडियो में यानी शेप्स जब मैंने बताया था उस वीडियो में ये सब बता दिया है। आप चाहे तो वो वीडियो जाके देख सकते हैं। उसके बाद शेप इफेक्ट वगैरह है, ये सब भी मैंने पिछले वीडियो में बता दिया है। मेन आज हम लोग ये WordArt स्टाइल के बारे में सीखेंगे। बाकी का इधर भी आपका टेक्स्ट डायरेक्शन वगैरह है, ये सब मैंने सब शेप वाले क्लास में बता दिया है, अरेंज वगैरह सब टोटल। तो आज हम लोग सिर्फ और सिर्फ ये WordArt स्टाइल वाले ऑप्शंस पे चर्चा करेंगे। तो इसमें है क्या, अलग अलग आपको WordArt स्टाइल मिलता है। सबसे पहले तो इसको हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं, तभी आप यहाँ से WordArt स्टाइल दूसरा चूज कर सकते हैं यानी चेंज कर सकते हैं। मान के चलिए आप इसमें ऐड किए हैं, बाद में आपका मन हुआ कि नहीं हमको दूसरे स्टाइल में इसको ऐड करना था, तो आप डायरेक्ट यहाँ से स्टाइल इसका चेंज कर सकते हैं यानी बदल सकते हैं। आपको जो भी स्टाइल चाहिए इस तरह से आप चेंज कर सकते हैं। अगला है आपका इसमें टेक्स्ट फिल, यानी आप इसमें फिल कलर लगा सकते हैं अपने अनुसार, आपको जो भी कलर चाहिए। जैसे हमको रेड चाहिए तो रेड लगा दिए, जो भी कलर चाहिए आप यहाँ से टेक्स्ट फिल के थ्रू लगा सकते हैं। नो फिल करेंगे खाली हो जाएगा। मोर कलर में आएंगे और ढेर सारा कलर कैटेगरी आपको दिखेगा यहाँ पर, बना बनाया कलर आपको जो भी चाहिए चूज कर सकते हैं।
अगला इसमें एक इम्पॉर्टेंट ऑप्शन है गार्डियंट। गार्डियंट मैंने पहले के वीडियो में भी बता दिया है, आप चाहे तो पहले का वीडियो देख के सीख सकते हैं। अभी मैं इसको यहाँ पर फास्ट में करके आपको दिखा देता हूँ। जैसे गार्डियंट में आए, उसके बाद मोर गार्डियंट, यहाँ पर आप कलर मिक्स कर सकते हैं ढेर सारा। गार्डियंट फील्ड में आना होगा आपको और यहाँ 4 स्टॉप देता है बाय डिफ़ॉल्ट, आप स्टॉप घटा बढ़ा भी सकते हैं क्लिक करके, या तो फिर यहाँ ग्रीन वाला प्लस पॉइंट से, और हटाना हो तो ये क्रॉस वाला रेड पॉइंट से आप स्टॉप को डिलीट कर सकते हैं। अब चारों स्टॉप में अलग अलग कलर चूज कर लेते हैं हम लोग। ये कलर हो गया रेड, दूसरे को क्लिक किए ग्रीन, जो भी आपको कलर चाहिए आप अपने अनुसार यहाँ पर चूज कर सकते हैं। ये कलर मैंने सेलेक्ट कर लिया है। अब आप स्टाइल बदल सकते हैं इसका, जैसे लीनियर में रिडायल, रेक्टेंगुलर पाथ, जो भी चाहिए जिस टाइप का, लेफ्ट राइट सेंटर आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। डायरेक्शन भी चूज कर लिए, अब इसको क्लोज कर देते हैं। तो ये आपका हुआ गार्डियंट फील के साथ। दूसरे को क्लिक करते हैं, इसमें हम लोग लगा देते हैं, जैसे सिंपल को एक कलर ही रेड कर दिए, तीसरा येलो है, इसको हम लोग पर्पल कर देते हैं। अलग अलग कलर के थ्रू हम लोग इसको चेंज कर दिए। अब अगला इसमें आपका टेक्स्ट का लाइन कलर यानी आउटलाइन कलर, आपको जो भी आउटलाइन कलर चाहिए आप आउटलाइन कलर लगा सकते हैं। सबसे पहले इसको सेलेक्ट करना होगा, क्लिक किए, कंट्रोल ए कर लिए, ऑल सेलेक्ट हो गया ये इंस्टीट्यूट वर्ड। उसके बाद आपको टेक्स्ट आउटलाइन में आना है और यहाँ से जिस कलर का आपको आउटलाइन चाहिए आप आउटलाइन चूज कर सकते हैं अपने टेक्स्ट के लिए। ये आपका आउटलाइन हुआ, आउटलाइन का विड्थ है, ये सब मैंने पहले के वीडियो में भी डिटेल्स में बताया है। अगला आपका टेक्स्ट इफेक्ट, ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑप्शन है आपका ये टेक्स्ट इफेक्ट। क्लिक किए, इसमें शैडो मिलता है आपको, यानी परछाई आप दिखाना चाहते हैं, यानी शैडो लगाना चाहते हैं अपना टेक्स्ट में तो यहाँ शैडो लगा सकते हैं। रिफ्लेक्शन है, अगर आप टेक्स्ट को रिफ्लेक्ट करना चाहते हैं तो आप रिफ्लेक्शन लगा सकते हैं। उसके लिए आपको यहाँ टेक्स्ट इफेक्ट में आना होगा, रिफ्लेक्शन, जितना भी आपको रिफ्लेक्शन चाहिए आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। ये आप देख सकते हैं कंप्यूटर वर्ड आपका रिफ्लेक्ट कर रहा है। रिफ्लेक्शन हटाना हो तो फिर से आपको यहाँ टेक्स्ट इफेक्ट में आके नो रिफ्लेक्शन करना होगा। रिफ्लेक्शन के अंदर ग्लो साइड साइड कलर देगा, ग्लो लगाएगा, ये आपका ग्लो हुआ। अगला आपका वेवेल 3D style दिखेगा आपको, अलग अलग टाइप का जो भी वेवेल चाहिए आप लगा सकते हैं। और 3D rotation है, अलग अलग टाइप से रोटेट होगा, जैसे आपको रोटेट करना हो आप कर सकते हैं। और एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऑप्शन है इसमें ट्रांसफॉर्म। ये आपका देखिए काम कैसे करेगा। जैसे अभी हम लोग इस बॉक्स को खींचते हैं, अगर आप सोचिएगा इसका खींच के आप साइज बढ़ा लीजिएगा, साइज नहीं बढ़ेगा। आपको साइज बढ़ाने के लिए ट्रांसफॉर्म इसमें लगाना होगा, और अगर आप फॉन्ट साइज का यूज करते हैं तो उतना प्रॉपर आपको नहीं दिखेगा साइज बढ़ रहा है। जैसे अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, कंट्रोल ए किया, उसके बाद होम में आए और इसका साइज बढ़ाते हैं, ये आप देख सकते हैं इसका साइज बढ़ गया। लेकिन आप ट्रांसफॉर्म के थ्रू साइज अगर बढ़ाते हैं, खींच के ट्रांसफॉर्म लगाने के बाद खींच के साइज बढ़ाते हैं, तो थोड़ा आपको स्टाइल के साथ साथ कुछ यूनिक भी दिखेगा। तो इसको अभी हम लोग अंडू कर देते हैं, पहले जैसा हो जाएगा ये। सेलेक्ट किए इसको, फॉर्मेट में आए और यहाँ आपको मिलेगा टेक्स्ट इफेक्ट। टेक्स्ट इफेक्ट के अंदर मिलेगा आपको ट्रांसफॉर्म। जैसा भी आपको ट्रांसफॉर्म चाहिए यहाँ से आप अपने वर्ड के लिए ट्रांसफॉर्म लगा सकते हैं। ट्रांसफॉर्म स्टाइल देता है आपके वर्ड को। अब इसको हम लोग खींचते हैं, देखिए खींचने से ये आपका साइज भी बढ़ रहा है और इसमें आपका स्टाइल भी है, तो ये थोड़ा आपको अलग दिखेगा, कुछ अलग स्टाइल में। दूसरे को उसी तरह हम लोग ट्रांसफॉर्म लगाते हैं। इंस्टीट्यूट वर्ड को पहले नीचे कर लेते हैं हम लोग। टेक्स्ट इफेक्ट, ट्रांसफॉर्म, जो भी ट्रांसफॉर्म चाहिए आप लगा सकते हैं। ये दो हुआ, और इंस्टीट्यूट वर्ड में भी लगा लेते हैं। ये ट्रांसफॉर्म अलग अलग टाइप का है, जो भी चाहिए आप लगा सकते हैं यहाँ से। आप ट्रांसफॉर्म लगाइएगा तभी आप खींच के साइज बढ़ा सकते हैं, ऐसे आप खींच के साइज इसका नहीं बढ़ा सकते हैं। तो ये आपका हुआ word art. तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में अगले ऑप्शन के साथ। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को Like Share करना ना भूलें। बताए गए ऑप्शन में किसी में आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आप इस चैनल में न्यू हैं तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Thanks for watching.